दोस्तों, यूँ तो बॉलीवुड में ऐसे तमाम फिल्मकार गुजरे हैं जिनकी फिल्मों की एक ख़ास पहचान है, लेकिन क्या आपको पता है कि एक ऐसा भी फिल्मकार गुजरा है जिसकी फिल्मों की शुरुआत घोड़े से होती थी? इस फिल्मकार की कोई भी फिल्म ऐसी नहीं जिसमें दौड़ते हुए घोड़े न दिखाई दें। डकैतों पर आधारित फिल्में बनाने का शौकीन ये फिल्मकार मुगल आज़म जैसी लीजेंडरी फिल्म के शाहकार के आसिफ का सबसे चहेता शागिर्द था। इस फिल्मकार ने जहां सुनील दत्त जैसे हीरो के खत्म हो रहे कैरियर को संजीवनी दी थी, तो वहीं अमिताभ बच्चन को सुपरस्टार बनाने में भी अहम भूमिका निभाई थी। दोस्तों, अब तक आप इस फिल्मकार को पहचान गए होंगे। जी हाँ, ये थे निर्माता निर्देशक सुल्तान अहमद। दोस्तों, साहित्यिक घराने से ताल्लुक़ रखने वाले सुल्तान अहमद आखिर कैसे फिल्म मेकर बन गए? उन्हें इस मुकाम तक पहुंचाने में उनकी पहली पत्नी ने किस तरह मदद की और बदले में सुल्तान अहमद ने उनको क्यों तलाक दे दिया? बताएंगे उनकी ज़िंदगी से ऐसे ही और भी तमाम किस्से, तो बने रहिए हमारे साथ। दोस्तों नमस्कार, आदाब, आप देख रहे हैं cine funda with alim. दोस्तों, वीडियो शुरू करें उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल को देख रहे हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको फिल्म जगत की ऐसी ही तमाम अनसुनी कहानियाँ जानने और समझने का मौका मिलता रहे। दोस्तों, साल 1938 में एक ज़मींदार परिवार में नवाबों के शहर लखनऊ में पैदा हुए सुल्तान अहमद के दादा उर्दू और फारसी के अच्छे जानकार थे और लखनऊ यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर थे। जब वे कक्षा आठ में थे तभी लखनऊ से मुंबई चले गए। मुंबई में अंजुमन इस्लामिया हाई स्कूल में दाखिला लिया। sultan ahmad को बचपन से ही फिल्मों से बहुत लगाव था, लिहाजा स्कूल से इंटरवल में चोरी छुपे फिल्में देखने निकल जाते। उनके चचा wajahatmirza नामवर डायलॉग लेखक थे, लिहाजा एक दिन एक फिल्म की शूटिंग देखने का मौका मिल गया। बस यहीं से इनके दिल में फिल्में बनाने की हसरत जाग गई और वे डायरेक्शन सीखने के लिए उस्ताद की तलाश में लग गए। लेकिन पिता को कतई मंजूर नहीं था। जिद की तो पिता की मंजूरी भी मिल गई। बस क्या था, चचा wajahatmirza की सिफारिश पर वे KAsif के असिस्टेंट बन गए। वैसे तो KAsif के 10 असिस्टेंट थे, लेकिन अपनी मेहनत और लगन से वे KAsif के चीफ असिस्टेंट डायरेक्टर बन गए। उनके साथ रहकर उन्होंने मुगल आज़म बनाने में सहयोग किया और फिल्में बनाने की तमाम बारीकियां सीखीं। साल 60 में जब मुगल आज़म रिलीज हुई और धीरे-धीरे उसकी मकबूलियत बढ़ी तो इस फिल्म के लिए sultan ahmad को भी सराहा गया। इसी दौरान sultan ahmad की नज़दीकियां उस वक्त की कामयाब और पॉपुलर हीरोइन शम्मी से बढ़ी।
शम्मी ने sultan ahmad की फिल्म इंडस्ट्री के तमाम नामवर लोगों से जान पहचान कराने में अहम रोल अदा किया। यही वजह रही कि उम्र में सात साल बड़ी होने के बावजूद sultan ahmad ने शम्मी से 1973 में शादी कर ली। शम्मी की जान पहचान का फ़ायदा sultan ahmad को मिला, जिसका नतीजा ये हुआ कि उनको जॉनी वाकर के भाई टॉनी वाकर ने अपनी फिल्म प्यार का रिश्ता में काम करने का मौका दिया। हालांकि इस फिल्म के पूरा होने में पाँच साल लग गए और यह फिल्म 1973 में रिलीज़ हुई। स्वतंत्र रूप से पहली बार sultan ahmad ने फिल्म प्यार का रिश्ता का निर्देशन किया। इसी दौरान sultan ahmad ने sultanproduction नामक एक कंपनी बनाई और फिर इसी बैनर तले पहली बार उन्होंने 1973 में अपनी पहली फिल्म heera का निर्माण किया। डकैतों पर आधारित सुनील दत्त, आशा पारेख और शत्रुघ्न सिन्हा अभिनीत ये फिल्म जबरदस्त हिट रही थी। उसके बाद sultan ahmad ने 1978 में अमिताभ बच्चन, रेखा और अमजद खान अभिनीत फिल्म गंगा की सौगंध बनाई। यह फिल्म भी जबरदस्त हिट थी। अब sultan ahmad का सितारा चल निकला और यहीं से शम्मी और उनके बीच तलखियां बढ़ने लगीं और आखिरकार उन्होंने शम्मी को साल 80 में तलाक दे दिया। हालांकि sultan ahmad की इस हरकत पर सुनील दत्त और नरगिस जैसी कई बड़ी हस्तियां नाराज भी हुईं। साल बयासी में sultan ahmad ने राजकुमार, राजेश खन्ना और जितेंद्र अभिनीत ब्लॉकबस्टर फिल्म धर्मकांटा का निर्माण किया। इस फिल्म को भी उन्होंने खुद ही डायरेक्ट किया था। इसी दौरान उन्होंने अपने से 30 साल छोटी फराह से 1987 में शादी कर ली। sultan ahmad ने साल नवासी में मिथुन चक्रवर्ती और अमरीश पुरी अभिनीत फिल्म दाता का निर्माण किया। उनकी पिछली फिल्मों की तरह यह फिल्म भी डकैतों की पृष्ठभूमि पर आधारित थी और ज़बरदस्त हिट हुई थी। साल पंचानवे में उन्होंने जय विक्रांता का निर्माण किया। sultan ahmad साल 90 से 94 तक फिल्मकारों के हितों के लिए काम करने वाली संस्था इम्पा के वरिष्ठ उपाध्यक्ष रहे और फिर 94 से 98 तक अध्यक्ष रहे। साल 2002 में 64 वर्ष की आयु में जब वो ईरान और इराक के टूर पर थे तो तेहरान में उनकी मौत हो गई। उनकी पत्नी फराह sultan ahmad नामचीन डायरेक्टर, प्रोड्यूसर और सोशल एक्टिविस्ट हैं, जो उनके मिशन को आगे बढ़ा रहे हैं। दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही। वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। दोस्तों, आज का सफ़र बस इतना ही। मिलते हैं एक और नई थीम के साथ एक नए वीडियो में। तब तक के लिए खुदा हाफिज़।